प्रिश्ट संख्या एक से सोलह तक लेखक शिवपूजन सहाय लेखक परिचे शिवपूजन सहाय का जन्म सन 1893 में गाउं उन्वास जिला भोजपुर बिहार में हुआ उनके बच्पन का नाम भोला नाथ था दस्मी की परिक्षा पास करने के बाद उन्होंने बनारस की अदालत में नकल नवीस की नौकरी की बाद में वे हिंदी के अध्यापक बन गए असहयोग आंदोलन के प्रभाव से उन्होंने सरकारी नौकरी से त्याग पत्र दे दिया शियोपोजन सहाय अपने समय के लेखोकों में बहुत लोकप्रिये और सम्मानित व्यक्ति थे उन्होंने जागरन, हिमाले, माधुरी, बालक, आदी कई प्रतिष्ठित पत्रिकाओं का संपादन किया इसके साथ ही वे हिंदी की प्रतिष्ठित पत्रिकाओं मतवाला की संपादक मंडल में थे सन 1963 में उनका देहा अंथ हो गया वे मुखिता गद्य के लेखक थे, देहाती दुनिया, ग्राम सुधार, वे दिन, वे लोग, स्मृति शेश, आदी उनकी दर्जन भर गद्यकृतियां प्रकाशित हुई है शिवपूजन रशनावली के चार खंडों में उनकी संपूर्ण रचनाएं प्रकाशित है उनकी भाशा में लोक जीवन और लोक संस्कृति के प्रसंग सहज ही मिल जाते हैं अब प्रस्तुत है पाठ माता का अंचल जहां लड़कों का संग तहां बाजे मर्दंग, जहां बुढ़ों का संग तहां खर्चे का तंग हमारे पिता तड़के उठकर निबट नहा कर पूजा करने बैठ जाते थे हम बच्चपन से ही उनके अंग लग गए थे माता से केवल दूद पीने तक कन आता था इसलिए पिता के साथ ही हम भी बाहर की बैठक में ही सोया करते वह अपने साथ ही हमें भी उठाते और साथ ही नहला धुला कर पूजा पर बिठा लेते हम भबूद का तिलक लगा देने के लिए उनको दिख करने लगते थे कुछ हस कर कुछ जुझला कर और कुछ डाट कर वह हमारे चोड़े लिलार में त्रिपुंड कर देते थे हमारे लिलार में भबूद खुब खुब खुलती थी सिर में लंबी लंबी जटाएं थी भबूद रमाने से हम खासे बंभूला बन जाते थे पिताजी हमें बड़े प्यार से भोला नात कहे कर पुकारा करते पर असल में हमारा नाम था तारकेश्वर नात हम भी उनको बाबुजी कहकर पुकारा करते और माता को मैया जब बाबुजी रामायन का पाठ करते तब हम उनकी बगल में बैठे बैठे आईने में अपना मुह निहारा करते थे जब वह हमारी और देखते तब हम कुछ लजा कर और कुछ मुस्कुरा कर आईना नीचे रखते थे वह भी मुस्कुरा पड़ते थे पूजा पाठ कर चुकने के बाद वह राम राम लिखने लगते अपनी एक राम नामा बही पर हजार राम नाम लिखकर वह उसे पाठ करने की पोथी के साथ बांध कर रखते थे फिर पाँच सो बार कागस के छोटे छोटे टुकडों पर राम नाम लिखकर आटे की गोलियों में लपेडते और उन गोलियों को लेकर गंगा जी की ओर चल पड़ते थे। उस समय भी हम उनके कंधे पर विराजमान रहते थे। वो जी हमसे कुश्टी भी लड़ते। वह शितिल होकर हमारे बल को बढ़ावा देते और हम उनको पचार देते थे। यह उतान पड़ जाते और हम उनकी चाती पर चढ़ जाते थे। जब हम उनकी लंबी-लंबी मूचें उखारने लगते तब वह हस्ते हस्ते हमारे हाथों को मूचें से छुड़ा कर उन्हें चूम लेते थे। फिर जब हमसे खटा और मीठा चुमा मांगते तब हम बारी-बारी कर अपना बाया और दाहिना गाल उनके मूह की ओर फेर देते थे। बाएं का खट्टा चुमा लेकर जब वह दाहिने का मीठा चुमा लेने लगते तब अपनी दाढ़ी या मूच हमारे कोमल गालों पर गड़ा देते थे. हम जुझला कर फिर उनकी मूचे नोचने लग जाते थे. इस पर वह बनावटी रोना रोने लगते और हम अलग खड़े खड़े खिल खिला कर हसने लग जाते थे. उनके साथ हसते हसते जब हम घर आते तब उनके साथ ही हम भी चौके पर खाने बैठते थे. वह हमें अपने ही हाथ से फूल के एक कटोरे में गोरस और भात सान कर खिलाते थे. जब हम खा कर अफर जाते तब मईया थोड़ा और ख करते थी वो बाबो जी से कहने लगती आप तो चार-चार दाने के कौर बच्चे के मुह में देते जाते हैं इससे वह थोड़ा खाने पर भी समझ लेता है कि हम बहुत खा गए आप खिलाने का धंग नहीं जानते बच्चे को भर मुह कौर खिलाना चाहिए जब खाएगा बड बच्चों को कैसे खिलाना चाहिए और महतारी के हाथ से खाने पर बच्चों का पेट भी बरता है यह कहे वह थाली में दही भात सान्ती और अलग-अलग तोता मेना कबूतर हंस मोर आदी के बनावटी नाम से कौर बनाकर यह कहते हुए खिलाती जाती कि जल्दी खालो नही हम सब बनावटी चुडियों को चट कर जाते थे तब बाबुजी कहने लगते अच्छा अब तुम राजा हो जाओ खेलो बस हम उठकर उचलने कूदने लगते थे फिर रस्ती में बंधा हुआ काट का घोड़ा लेकर लंग-धरंग बाहर गली में निकल जाते थे जब कभी मैया हमें अचानक पकड़ पाती तब हमारे लाग चट पटाने पर भी एक चुल्लू कड़वा तेल हमारे सिर पर डाल ही देती थी हम रोने लगते और बाबुजी उस पर बिगड़ खड़े होते पर वह हमारे सिर में तेल बोध कर हमें उबट कर ही छोड़ती थी जब कभी मैया हमें अचानक पकड़ पाती तब हमारे लाग चट पटाने पर भी एक चुल्लू कड़वा तेल हमारे सिर पर डाल ही देती थी हम रोने लगते और बाबुजी उस पर बिगड़ खड़े होते पर वह हमारे सिर में तेल बोध कर हमें उबट कर ही छोड़ती थी फिर हमारे नाभी और लिलार में काजल की बिंदी लगा कर चोटी गुंत थी और उस पे फूलदार लट्टू बांद कर रंगीन कुर्ता टोपी पहना देती थी हम खासे कनहिया बनकर बाबुजी की गोद में सिसकते सिसकते बाहर आते थे बाहर आते ही हमारी बाट जोहने वाला बालकों का एक जुंड मिल जाता था हम उन खेल के साथियों को देखते ही सिसकतना भूल कर बाबुजी की गोद से उतर पड़ते और अपने हम जोलियों के दल में मिलकर तमाशे करने लग जाते थे तमाशे भी ऐसे वैसे नहीं तरहा तरहा के नाटक चबूत्रे का एक कोना ही नाटक घर बनता था बाबुजी जिस छोटी चौकी पर बैठ कर नहाते थे वही रंग मंच बनती उसी पर सरकंडे के खंबो पर कागस का चंदोवा तानकर मिठाईयों की दुकान लगाई जाती उसमें चिलम के खोचे पर कपड़े के थालों में धेले के लड़ू पत्तों की पूरी कचोरियां, गिली मिट्टी की जलेवियां, फूटे घड़े के टुकड़ों के बताशे, आदी मिठाईयां सजाई जाती ठीकरों के बठखरे और जस्ते के छोटे छोटे टुकड़ों के पैसे बनते हमी लोग खरीददार और हमी लोग दुकानदार बाबु जी भी दो चार गोरक पुरिये पैसे खरीद लेते थे थोड़ी देर में मिठाई की दुकान बढ़ा कर हम लोग घरउंदा बनाते थे धूल की मेर दीवार बनती और तिनकों का छपपर दातुन के खंबे, दियासलाई की पेटियों के किवार, घड़े के मुहरे की चुला चक्की, दिये की कड़ाही और बाबु जी की पूजा वाली आच्मनी कल्ची बनती थी पानी के घी, धूल के पिसान और बालों की चीनी से हम लोग जयोनार तयार करते थे हमी लोग जयोनार करते और हमी लोगों की जयोनार बैठती थी, जब पंगत बैठ जाती थी, तब बाबु जी भी धीरे से आकर पात के अंद में जीमने के लिए बैठ जाते थे उनको बैठते देखते ही हम लोग हसकर और घरूंदा बिगार कर भाग चलते थे वो भी हसते हसते लोट पोट हो जाते और कहने लगते फिर कब भोज होगा भोला नात कभी कभी हम लोग बारात का भी जुलूस निकालते थे, कनस्तर का तंबूरा बजता, अमोले को घिसकर शेहनाई बजाई जाती, तूटी चुहेदानी की पालकी बनती हम समधी बनकर बकरे पर चढ़ लेते और चबूत्रे की एक कोने से चल कर बारात दूसरे कोने में जाकर दर्वाजे लगती थी वहां काट की पट्रियों से घिरे, गोबर से लिपे, आम और केले की टहनियों से सजाए हुए छोटे आंगन में कुलिये का कलसा रखा रहता था वहीं पहुँचकर बारात फिर लोट आती थी लोटने के समय खटोली पर लाल ओहार डालकर उसमें दुलहिन को चढ़ा लिया जाता था लोट आने पर बाबुजी जिवहीं ओहार उगहार कर दुलहिन का मुख निरखने लगते त्यों ही हम लोग हस कर भाग जाते थोड़ी देर बाद फिर लड़कों की मंडली जुट जाती थी एकठा होते ही राय जमती के खेती की जाए बस चबूतरे के छोर पर घिरनी गड़ जाती और उसके नीचे की गली कुमा बन जाती थी मुँज की बटी हुई पतली रसी में एक चुकर बांध गराडी पर चढ़ा कर लटका दिया जाता और दो लड़के बैल बन कर मोट खीचने लग जाते चबूतरा खेत बनता कंकर बीज और ठेंगा हल जुआठा बड़ी महनत से खेत जोते बोए और पटाय जाते फसल तयार होते देर न लगती और हम हाथो हाथ फसल काट लेते थे काटते समय गाते थे उच नीच में बई कियारी जो उपजी सो भई हमारी फसल को एक जगे रखकर उसे पैरों से रौंद डालते थे कसोरे का सूप बना कर उसाते और मिटी की दिये के तराजू पर तोल कर राशी तयार कर देते थे इसी बीच बाबु जी आकर पूछ बैटते थे इस साल की खेती कैसी रही भोलानात बस फिर क्या हम लोग जियों का त्यों खेत खलिहान छोड़कर हस्ती हुए भाग जाते थे कैसी मौज की खेती थी ऐसे ऐसे नाटक हम लोग बरावर खेला करते थे बटो ही भी कुछ देर ठिटक कर हम लोगों के तमाशे देख लेते थे जब कभी हम लोग ददरी के मिले में जाने वाले आदमियों का जुन्ड देख पाते तब कूद कूद कर चिलाने लगते थे चलो भाई यो ददरी सातु पिसान की मोटरी अगर किसी दूले के आगे आगे जाती हुई वो हारदार पालकी देख पाते तब खूब जोर से चलाने लगते थे रहरी में रहरी पुरान रहरी डोला के कनिया हमार महरी इसी पर एक बार बुढ़े वर ने हम लोगों को बड़ी दूर तक खदेड कर ढेलों से मारा था उस खकूट उस खसूट खबीस की सूरत आज तक हमें याद है नजाने किस ससुर ने वैसा जमाई ढोंड निकाला था वैसा घुड मुहा आदमी हमने कभी नहीं देखा आम की फसल में कभी कभी खूब आंधी आती है आंधी के कुछ दूर निकल जाने पर हम लोग बाग की और दौर पड़ते थे वहाँ चुन-चुन कर घुले घुले गोपी आम चापते थे एक दिन की बात है आंधी आई और पट पड़ गई आकाश काले बादलों से ढग गया मेख गरजने लगे बिजली कौंधने और ठंडी हवा संसनाने लगी पेड जूमने और जमीन चूमने लगे हम लोग चिला उठे एक पैसा लाई बाजार में छितराई बर्खा उधरे बिराई लेकिन बर्खा न रुकी और भी मूसला धार पानी होने लगा हम लोग पेड़ों की जड़ से धर से सट गए जैसे कुत्ते के कान में अंठ़ई चिपक जाती है मगर बर्खा जमी नहीं थम गई बर्खा बंद होते ही बाग में बहुत से बिच्छू नजर आए हम लोग डर कर भाग चले हम लोगों में बैजू बड़ा धीट था संयोग की बात बीच में मुसन तिवारी मिल गए बेचारे बुढ़े आदमी को सूचता कम था बैजू उनको चिढ़ा कर बोला बढ़भा बेइमान मांगे एक करैला का चोखा हम लोगों ने भी बैजू के सुर में सुर मिला कर यही चिलाना शुरू किया मुसन तिवारी ने बेताहाशा ख़देड़ा हम लोग तो बस अपने अपने घर की ओर आंदी हो चले जब हम लोग न मिल सके तब तिवारी जी सीधे पाटशाला में चले गए वहां से हम को और बैजू को पकड़ लाने के लिए चार लड़के गिरफतारी वारंट लेकर छूटे इधर जियों ही हम लोग घर पहुँचे तियों ही गुरू जी के सिपाही हम लोगों पर तूट पड़े बैजू तो नो दो ग्यारा हो गया हम पकड़े गए फिर तो गुरू जी ने हमारी खूब कबर ली पर हम दुलारने से चुप होने वाले लड़के नहीं थे रोते रोते उनका कंधा आस्वों से तर कर दिया वह गुरू जी की चिरौरी करके हमें घर ले चले रास्ते में फिर हमारे साथी लड़कों का जुन्ड बिला वे जोर से नाच्टे और गाते थे माई पकाई गरर गरर पुआ हम खाईब पुआ ना खेलब जुआ फिर क्या था हमारा रोना धोना भूल गया हम हट करके बाबु जी की गोच से उतर पड़े और लड़कों की मंडली में मिलकर लगे वही तानसुर अलापने तब तक सब लड़के सामने वाले मकई के खेत में दोर पड़े उसमें चड़ियों का जुंड चर रहा था वे दोर दोर कर उन्हें पकड़ने लगे पर एक भी हाथ ना आई हम खेत से अलग ही खड़े होकर गा रहे थे राम जी की चीरई राम जी का खेत खा लो चीरई भर भर पेट हम से कुछ दूर बाबु जी और हमारे गाउं के कई आदमी खड़े होकर तमाशा देख रहे थे और यही कहकर हस्ते थे कि चिडियों की जान जाये लड़कों का खिलाओना सचमुच बलड़के और बंदर पराई पीर नहीं समझते एक टीले पर जाकर हम लोग चूहों के बिल में पानी उलिशने लगे नीचे से उपर पानी फेकना था हम सब ठक गए तब तक गणेश जी के चूहे की रक्षा के लिए शिव जी का साप निकलाया रोते चिलाते हम लोग बेताहाशा भाग चले कोई ओंधा गिरा कोई अंटा चिट किसी का सरफूटा किसी के दाथ तूटे सभी गिरते पढ़ते भागे हमारी सारी देह लहू लुहान हो गई पैरों के तलवे काटों से चलनी हो गए हम एक सुर से दोड़े हुए आए और घर में घुज गए उस समय बाबुजी बैठक के उसारे में बैठकर हुक्का गुड़गुड़ा रहे थे उन्होंने हमें बहुत पुकारा पर उनकी अंसुनी करके हम दोड़ते हुए मैया के पास ही चले गए जाकर उसी की गोद में शरन ली मैया चावल अमनिया कर रही थी हम उसी के आंचल में छिप गए हमें डर से कापते देखकर वह जोर से रो पड़ी और सब काम छोड़ बैठी अधीर होकर हमारे भय का कारण पूछने लगी कभी हमें अंग भर कर दबाती और कभी हमारे अंगों को अपने आंचल से पोच कर हमें चूम लेती बड़े संकट में पड़ गई जटपट हल्दी पीस कर हमारे घावों पर थोपी गई घर में कोहराम मच गया हम केवल धीमे सुर से सां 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 कहते हुए मैया के आंचल में लुके चले जाते थे सारा शरीर थर थर कांप रहा था रोंग्टे खड़े हो गए थे हम आंखे खोलना चाहते थे पर वे खुलती न थी हमारे कापते हुए ओठों को मैया बार बार नहार कर रोती और बड़े लाड़ से हमें गले लगा लेती थी इसी समय बाबुजी दोड़े आये आकर जट हमें मैया की गोद से अपनी गोद में लेने लगे पर हमने मैया के आंचल की प्रेम और शांती के चंदोवे की चाया न छोड़ी शब्द अर्थ म्रदंग याने एक तरह का वाद्य यंत्र तड़के याने प्रभात सवेरा लिलार अर्थात ललाट त्रेपुंड याने एक प्रकार का तिलक जिसमें ललाट पर तीन आड़ी या अर्ध चंद्राकार रेखाएं बनाई जाती है उतान अर्थात पीठ के बल लेटना सानकर याने मिलाना, लपेटना गुंथना अफर अर्थात भर पेट से अधिक खालेना ठोर अर्थात स्थान अवसर, महतारी याने माता तेल याने सरसों का तेल बोथकर अर्थात सराबोर कर देना चंदोआ याने छोटा शामियाना जेवनार अर्थात भोज दावत जीमने याने भोजन करना अमोले याने आम का उगता हुआ पोधा ओहार याने परदे के लिए डाला हुआ कपड़ा कसोरे अर्थात मिट्टी का बना छिचला कटोरा रहरी अर्थात अरहर अंठाई याने कुत्ते के शरीर में चिपके रहने वाले छोटे कीडे किलने चिरवरी याने दीनता पूर्वक की जाने वाली प्राथना विंती अमनिया अर्थात साफ शुद प्रश्न अभ्यास प्रश्न एक प्रस्तुत पाठ के आधार पर यह कहा जा सकता है कि बच्चे का अपने पिता से अधिक जुडाव था फिर भी बिपदा के समय वह पिता के पास न जाकर माता की शरन लेता है आपकी समझ से इसकी क्या वज़े हो सकती है प्रश्न दो आपके विचार से भोला नात अपने साथियों को देख कर सिसकना क्यों भूल जाता है प्रश्न तीन आपने देखा होगा के भोला नात और उसके साथि जब तब खेलते खाते समय किसी न किसी प्रकार की तुकबंदी करते हैं आपको यदि अपने खेलों आदी से जुड़ी तुकबंदी याद हो तो लिखिये प्रश्न चार भोला नात और उसके साथियों के खेल और खेलने की सामगरी आपके खेल और खेलने की सामगरी से किस प्रकार भिन है प्रश्न पाँच पाठ में आए ऐसे प्रसंगों का वर्णन कीजिए जो आपके दिल को छुगए हों प्रश्न छे इस उपन्यास अंश में तीस की दशक की ग्राम्य संस्कृती का चित्रन है आज की ग्रामीन संस्कृती में आपको किस तरह के परिवर्तन दिखाई देते हैं प्रश्न साथ पाठ पढ़ते पढ़ते आपको भी अपने माता पिता का लाड़ प्यार याद आ रहा होगा अपनी इन भावनाओं को डाइरी में अंकित कीजिए प्रश्न आठ यहां माता पिता का बच्चे के प्रति जो वातसल्य व्यक्त हुआ है उसे अपने शब्दों में लिखिए प्रश्न नो माता का अंचल शिर्षक की उप्युक्तुता बताते हुए कोई अन्य शिर्षक सुझाए प्रश्न दस बच्चे माता पिता के प्रति अपने प्रेम को कैसे अभिव्यक्त करते हैं प्रश्न ग्यारा इस पाठ में बच्चों की जो दुनिया रची गई है वह आपके बच्चपन की दुनिया से किस तरह भिन है प्रश्न बारा फणीश्वरनाथ रेनू और नागारजुन की आंचलिक रचनाओं को पढ़िए